हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medicine talk में। आज मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही ज़्यादा उपयोग में लाई जाने वाली antibiotic norfloxacin tablet के बारे में। इसका उपयोग bacterial इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है, जो कि बैक्टीरिया को किल करके bacterial इन्फेक्शन को खत्म कर देती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसके क्या क्या यूज़ रहते हैं, इसके यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से आपको बताने वाले हैं। साथ ही इसके क्या क्या पॉपुलर brand name आपको मार्केट में मिल जाती है, इसकी क्या डोज रहती है और इसे कितनी मात्रा में लेनी रहती है, किन किन पेशेंट को यह norfloxacin tablet नहीं दी जा सकती है, और अंत में हम आपको बताएंगे इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, norfloxacin एक fluoroquinolone antibiotic क्लास की दवा है जो कि सिप्रोफ्लोक्सासिन, लेवोफ्लोक्सासिन के जैसे ही कार्य करती है, लेकिन कुछ इन्फेक्शंस ऐसे होते हैं जब सिप्रोफ्लोक्सासिन ज़्यादा असर करती है और कुछ इन्फेक्शंस ऐसे होते हैं जब norfloxacin ज़्यादा इफेक्टिव रहती है। इसकी अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए तो यह आपको 100 mg, 200 mg, 400 mg और 800 mg के अलग अलग स्ट्रेंथ के साथ मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। और यह आपको इसके सबसे पॉपुलर brand name norflox के नाम से आसानी से मिल जाती है। साथ ही साथ यह आपको नॉर्मैक्स, एनफ्लॉक्स और भी कई सारे अन्य brand name के साथ आसानी से अवेलेबल मिल जाती है। अब इसके यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से जान लेते हैं, यानी किन किन बीमारियों में norfloxacin tablet का उपयोग किया जाता है। तो सबसे पहले यूटीआई यानी urinary tract infection, जिसमें व्यक्ति को पेशाब में जलन रहती है, दर्द रहती है, पेशाब करने में दिक्कत आती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा उन्हें norfloxacin tablet दी जाती है। साथ ही साथ गायनिकोलॉजिकल इन्फेक्शन यानी महिलाओं में उनके बच्चेदानी में किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो जाती है या फिर उनके जननांगों से जुड़ी किसी प्रकार की इन्फेक्शन रहती है, तो फिर महिलाओं को यह norfloxacin tablet डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। साथ ही साथ एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज जैसे कि gonorrhea, जिसमें व्यक्ति को पेशाब में जलन और दर्द रहने के साथ साथ पेशाब में कुछ पस निकलने लगती है, तो उसके ट्रीटमेंट में भी डॉक्टर के द्वारा norfloxacin tablet पेशेंट को दी जाती है। इसके अलावा एक बहुत ही ज़्यादा कॉमन यूज़ है norfloxacin का, जिसमें bacterial diarrhoea के ट्रीटमेंट में norfloxacin का ट्रीटमेंट दी जाती है। जब व्यक्ति को बहुत ही ज़्यादा दस्त चलने लगती है, उन्हें इंटेस्टाइन में किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो जाती है, तो उस कंडीशन में norfloxacin उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहता है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को prostate एनलार्ज की समस्या रहती है, यानी prostate ग्लैंड में इन्फ्लामेशन हो जाती है, जिस कारण से उन्हें कई प्रकार के पेशाब से जुड़ी समस्याएं होने लगती है, तो उसके ट्रीटमेंट में भी norfloxacin tablet दी जाती है। इन सभी के अलावा यदि किसी व्यक्ति को bladder में किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो जाती है, किडनी में किसी प्रकार की इन्फेक्शन हो जाती है, तो उसके ट्रीटमेंट में भी norfloxacin tablet डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यह हमने norfloxacin के यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से आपको बता दिया है।
अब इसके डोज के बारे में जान लेते हैं। तो इसकी जो डोज रहती है वह डिजीज़ के सिवियरिटी पर और पेशेंट के कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर के द्वारा दी जाती है, लेकिन फिर भी जो कॉमन डोज दी जाती है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो यूटीआई यानी urinary tract infection के ट्रीटमेंट में जो डोज दी जाती है उसमें आपको 400 mg की एक टैबलेट दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। और जो बैक्टीरियल diarrhea के ट्रीटमेंट में डोज दी जाती है उसमें भी आपको 400 mg की एक टैबलेट दिन में दो बार लेने की सलाह दी जाती है। और जो एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज जैसे कि gonorrhea के ट्रीटमेंट में आपको 800 mg की एक टैबलेट दिन भर में एक बार लेने की सलाह दी जाती है। अब जान लेते हैं वैसे कौन कौन से पेशेंट्स हैं जिन्हें norfloxacin tablet नहीं दी जा सकती है। तो यदि कोई व्यक्ति है जो कि fluoroquinolone antibiotic क्लास के मेडिसिन से एलर्जी रखता है, यानी सिप्रोफ्लोक्सासिन, लेवोफ्लोक्सासिन या जिमीफ्लोक्सासिन जैसे टैबलेट से एलर्जी रखता है, तो उन्हें norfloxacin tablet नहीं दी जाती है। प्रेग्नेंट वोमेन और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को भी norfloxacin tablet नहीं दी जाती है। और यदि कोई व्यक्ति है जिन्हें मांसपेशियों से जुड़ी कोई समस्या है, मांसपेशियों में दर्द रहती है, सूजन रहता है या मसल पेन बहुत ज़्यादा रहता है, तो उन्हें norfloxacin tablet नहीं दी जाती है। तो यदि आपको इस प्रकार की कोई भी समस्या है तो अपने डॉक्टर को जरूर से बताइए ताकि आपको norfloxacin की जगह पे कोई दूसरी टैबलेट प्रिस्क्राइब की जा सके। अब इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं। तो सामान्यतः norfloxacin tablet को लेने की वजह से व्यक्ति को जो कॉमन साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं उसके बारे में आपको बता देता हूं। तो व्यक्ति को Nausea वॉमिटिंग हो सकती है, headache यानी सिर में दर्द हो सकती है, स्टमक पेन यानी पेट में व्यक्ति को दर्द महसूस हो सकती है, साथ ही आपको व्यक्ति को हार्ट बर्न यानी आहार नाल में जलन महसूस हो सकती है और मसल पेन यानी मांसपेशियों में आपको बहुत ही ज़्यादा दर्द हो सकती है। तो ये कुछ आपके इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स है। यदि आपको ये या इसके अलावा कोई और साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तुरंत इस दवा को लेना बंद कर दे और अपने डॉक्टर से मिले ताकि आपको इस रिगार्डिंग ट्रीटमेंट दी जा सके। तो आशा करता हूँ आपको अच्छी तरह से समझा पाया हूँ, सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको कवर कर दी है। और वीडियो के लिए वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।